अगर आपके पास पढ़ाई ना करने के सो बहाने है ना, तो थोड़ा सा और सोचना, क्योंकि पढ़ाई करने के एक हजार मकसल है, मैं आपको चैलेंज देता हूँ कि आप मुझे पढ़ाई ना करने के एक लाक बहाने बताओ, मैं आपको सिर्फ एक रीजन बताऊंगा पढ़ा ही करवाएगा, आठ मिनट तक छोड़ना मत इस वीडियो हो, जो एक सबसे बड़ा कारण है जिसकी वज़े से आपको पढ़ना चाहिए, that is your right, your right to study, आपका अधिकार, your right to get success, पैसा कमाना, माबापको early retirement देना, नाम कमाना, दूसरों से आगे बढ़ना, ये सब आपक आपकी खातिर, मजबूरी में जीए, कि आपका ये दिखार नहीं कि उस इंसान को जूटा साबित करके दिखाओ, जो बोलता है कि तु नहीं कर सकता, क्या आपका ये दिखार नहीं है कि आप अपने आपको खुद की नजरों में प्रूफ कर पाओ, कि मैं खुद अपना एक बेटर वर्जन तयार कर सकता हो क्या आपका ये धिकार नहीं है कि आपके पास भी कार हो बंगला हो सारी सुईदा हैं आप अपने माबाब की भुढ़ापे में अच्छी तर केर कर सको और केर करने के लिए आपको आज पढ़ाई के प्रती केरलेस नेश से बाहर निकलना पड़ेगा आज अगर आप केरफुल बनोगे पढ़ने के लिए तभी सक्सेस्पुल हो पाओगे आज आप गरीब हो आज आपकी बात कोई नहीं मानता आज हर कोई आपका मजाग बनाता है आज आपके साथ कोई नहीं ख़ड़ा रहना चाहता study hard and become a hard pillar so others can take your support to stand be a leader and the leadership comes from knowledge and knowledge comes from उन किताबों से जो अभी धूल खारी आपके बास दम लगा के पढ़ाई करो चाहे वो कितनी ही impossible लगे चाहे उसमें आपका दिन का पूरा टाइम चला जाए चाहे आज आपको रात भर चक्के पढ़ाई करनी पढ़े वो जो successful होने वाली feeling है न उससे बढ़िया feeling और कोई नहीं है जब बंदा successful होता है तो उसके पीचे उसकी कई रातों की, कई दिनों की महीनों की, सालों की महनत होती है find out your reason to study क्यों, क्यों पढ़ना है आपको what is the reason, मैं बताता हूँ just get up and see your face in mirror क्या दिखता आपको अपने चेहरे पे, एक loser या एक जिद्धी, सुबह उड़ने में जिसको जोर आता है या एक वो जिसके बारे में लोग सुबह उड़ते ही खबरे पढ़ेंगे आज आपको जो नजर आ रहा है शिशे में वही आप कुछ साल बाद में बनने वाले हो ये चमतकार है, आप जैसा अपने बारे में सोचते हो वैसा बन जाते हो, ये वरदान है इंसान को उपर वालेगा, आप जैसा चाहोगे, जैसा सोचोगे, वैसे ही काम करोगे और वैसे ही बन जाओगे अगर आप सोचोगे कि मैं नहीं पढ़ सकता तो आप नहीं पढ़ सकते अगर आप सोचोगे कि यस मैं पढ़ सकता हूँ तो आप पढ़ सकते हो अगर आप सोचोगे कि मुझे किताबे उठाती नीन आती है तो आपको पक्का नीन आजाएगी अगर आप सोचोगे कि मैरी जो real life है उसका सपना ज्यादा जरूरी है नीन वाले सपने से तो आपकी नीन दूर दूर तक भाग जाएगी This is the power of self-belief This is the law of attraction This is the law of nature You become as you think and do वो जो एक region है ना आपका पढ़ने का वो more than sufficient आपको पढ़ाने के लिए रात बर जगाने के लिए And that is right to achieve your dreams आपके सपनों को पाने का अधिकार जो आपके लाओ और कोई नहीं करके दे सकता आपको हमेशा अपने आप से वोलो कि आज आपकी जो situation है वो हमेशा ऐसी नहीं रने वाली अगर आप चाहोगे तो एक दिन आपका नाम नाउस किया जाएगा As a school topper, as a college topper, as a UPSC topper कितना proud होगा उस moment में जब आपके dream job का appointment letter आपके हाथ में होगा आपके successful होने पर वो जो खुशी होगी ना आपको और आपके परिवार को That is unique आपको एक अलग दुनिया दिखाएगी जब आप रात को देर तक पढ़ते हो और जब आपको लगने लगता है कि आप मुझे सो जाना चाहिए तब याद करो कि आज जो पढ़ना था क्या हो complete हो गया Rules for success are very simple हर कोई जानता है उनको Simple है बड़ करना इजी नहीं है ऐसा लोग कहते हैं इन लोगों की केटेगरी से अलग सोचना है इन लोगों से आप दूरी बना पाओ या ना बना पाओ आप के ओल वैसा सोचना बंद करो जैसा वो और सोचना है अगर कोई आपको बोलता है कि यार competition का level high हो गया है विट मींस आपको भी अब smart होने की जरूरत है आपको भी अपने आपको आप्डेट करने की जरूरत है आपको भी अपने आप से ज्यादा मेहनत करवानी है किसी समझदार आद्मी ने कहा है कि ग्यान ही एक मातर ऐसी चीज है, जिस्से पूरी दुनिया बदली जा सकती ए, अपने आपको वो ग्यान देने के लिए हमेशा पुछ करते रो, जो आपकी किताबों में है जब पूरी दुनिया को ग्यान से बदरा जा सकता है तो खुद की जिन्दगी क्या चीज है मुझे याद है जब दिवाली की छुट्टियां पढ़ा करती थी तब बहुत सारा हमवर्क मिलता था ऐसे लगता था कैसे हो का लेकिन करने के बाद लगता था कि यार देखो वो गया ना आपका पढ़ाई करना तब तक आपको impossible लगता जब तक आप पढ़ नहीं लेते जब आपके marks कम आये किसी exam में तो ऐसे मत कहो कि why am I always say that I will again try problem तब तक problem नहीं होती जब तक आप उसको problem नहीं समझ लेते जब भी आप demotivate हो जाओ पढ़ते पढ़ते तो आपका जो पढ़ने का reason है ना वही sufficient होना चीए आपको motivate करने के लिए एक student के लिए दिमाग की शांती बहुत ज़रूरी होती है और शांती create करनी पढ़ती है मिलती नहीं है अच्छी चीज़े create और हासिल करनी पढ़ती है बूरी चीज़े अपने आप मिल जाती है और दिमाग को शांत कैसे करोगे जब आप सुबह एक determination से उठोगे यार आज कुछ भी हो जाए मेरा आज का slave असे उसको मुझे खतम करना है फिनिश करना आज बस complete करके ही सोना है मैं यह नहीं कह रहा हूं कि पढ़ाई करना आसान है मैं यह कह रहा हूं कि पढ़ाई आपकी जिन्दगी जीने को आसान ना दिये कई स्टुडेंट बोलते हैं कि result अच्छा नहीं आता अगर आपके ओल result के बारे में ही सोचोगे तो कुछ नहीं बदलने वाला लेकिन अगर आज आज आप खुद को बदलोगे तो result अपने आप बदल जाएगा कोई बच्पन से intelligent और talented नहीं होता जब कोई focus करके पढ़ता है सुनता है, चीजों को observe करता है और फिर उनको huge करना जानता है तब उसको दुनिया smart बोलती है आपको वही smart बनना है focus होके पढ़ना intelligent होने से ज़्यादा माइने रखता है क्योंकि focus करके पढ़ोगे तो आप अपने आप intelligent बन जाओगे अगर आपका दिल तूटा है तो रोने की बजाए पढ़ाई करके सपने पूरे करो और अपनी जिंदगी को आलिशान ढंक से जीओ आज अगर आप रात को जगकर पढ़नी सकते तो मान लोग कल को आप अगर डॉक्टर बन गए तो रात को कैसे emergency डील करोगे क्योंकि आपको तो किताब उठाते नीदा नहीं लगती है रात को तो आप जगी नहीं सकते अगर आपको लगता है कि आप उससे ज्यादा डिजरू करते हो अगर आपको अपनी लाइफ की सभी प्रॉब्लम सॉल करनी है तो आपको उस mindset से बाहर निकलना पड़ेगा जिसके अंदर आपने ये problems create करके रखिए और जो problem है आपकी पढ़ाई ना कर पाने की उस thought process से बाहर निकलने का time आगया इस video को हर एक इंदुस्तानी student के साथ share करना और खास तोर पर उसके साथ जो बहुत सारी मुश्किलों के बाद भी महनत कर रहा है आगे बढ़ने की कोशिस कर रहा है और एक बाद जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि बड़ा सोचो और बड़ा करो देश में अपना नहीं बलकि दुनिया में देश का नाम करो जैहिंद वन्दे मात्रो जैहिंद वन्दे मात्रो जैहिंद वन्दे मात्रो